चलिए शुरू करते हैं वापस सुपर जंबो की प्रैक्टिस। तो जंबो की, सॉरी सुपर जंबो तो बाद में करेंगे। अगेन ये वाला क्वेश्चन दे रखा है हमको, ए ओजोनलिसिस से बी, एन से सी और सी के एस टू पी डी सी से ये बनता है। ठीक है, तो बताओ what is the structure of A, कैसे करें बताओ। पहले वही एक ऑप्शन लेके स्टार्ट करते हैं, है ना। तो सपोज करो ए से स्टार्ट करते हैं, इसका ओजोनलिसिस किया तो क्या बना हमारे पास, एल्डिहाइड, एल्डिहाइड, फिर अल्फा से एस टू, फिर आगे क्या हुआ N A O H, N A O H से होगा एल्डोल। तो ये one carbon, two carbon, three carbon, four carbon and five carbon. अगर मैं यहाँ से यहाँ अटैक करूंगा तो फोर मेंबर रिंग बनेगा ना, ये तो फाइव मेंबर रिंग बन रही है, है ना। तो इसका मतलब ये आंसर नहीं हो सकता। और इसमें टोटल कार्बन कितने हैं, थ्री और फोर कार्बन, इसमें कार्बन तो पांच हो रहे हैं ना। ये, ये वाला चेक कर लेते हैं, ये हो सकता है। इसका किया ओजोनलिसिस, तो सी एच टू के बाद आएगा C H O, C H two के बाद आएगा सी एच ओ। इसमें एक्वस N A O H, aqueous N A O H मतलब हुआ एल्डोल, वाटर निकल गया। यह आया फाइव मेंबर रिंग के बाद ये pi bond and C H O, और इसमें डाला S two P D C. It is use for selective reduction of alkene, alkene का सेलेक्टिव रिडक्शन करेंगे। तो डी हुआ ना, ए हुआ हमारा डी। तो बी क्या हुआ, उसका ओजोनलिसिस, ये सी हुआ, C H two C H O. तो फिर सी क्या हुआ, इंट्रामोलिकुलर एल्डोल, ये एल्कीन का रिडक्शन हो जाएगा, डी ये हुआ, है ना। वो तो एक सॉल्व होते हैं फिर सारे सॉल्व हो जाएंगे। चलो ये बताओ, ट्राई करो। On the basis of given identity each of the compound. सबसे पहले देखो टेरिलीन पॉलीमर जो है ना, ये कब बनता है, ये एक पैरा सब्स्टिट्यूटेड आइसोमर है। यानी टेरिलीन में क्या होता है, एस, ये जो बनता है ना टेरिलीन, उसमें टेरिथैलिक एसिड से बनता है ना ये। ये किससे आता है, इसका मोनोमर जो है वो है टेरिथैलिक एसिड।
ये समझ में आ रहा है टेरिथैलिक एसिड, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया कि ये किससे बनेगा, एक्स जो होगा वो होगा टेरिथैलिक एसिड। देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, अगर ये चीज क्लियर नहीं है ना टेरिलीन पॉलीमर, तो फिर हमारे तीन आंसर हो सकते हैं, ऑर्थो, मेटा और पैरा। फिर इसमें एमोनिया डाला और हीट किया तो वाई क्या बनेगा हमारा, एमाइड, एमाइड। और इसमें के ओ बी आर डाला तो कौन सी रिएक्शन होगी, हॉफमैन ब्रोमाइड, ये बनेगा एमीन, एमीन। समझ में आ रहा है, एसिड से एमाइड, एमाइड से क्या बन गया हमारा एमीन। तो क्या आंसर रहा, स्ट्रक्चर ऑफ एक्स, एक्स तो अपना टेरिथैलिक एसिड होगा, यानी ये होगा सी। फिर हमारा वाई, वाई तो एमाइड होगा, पैरा सब्स्टिट्यूटेड एमाइड। फिर होगा जेड, एमाइड से हॉफमैन ब्रोमाइड से क्या बनेगा, एनिलीन। क्लियर हो गया। चलो ये लास्ट देखते हैं, ये अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा केयरफुली करना है आपको। वीडियो पॉज करो और देखो, आंसर लगा लो, वीडियो पॉज करके ट्राई करके अपना आंसर लिख लो, मेरा ये आंसर है, उसके बाद अपन डिस्कस करेंगे। चलो सबसे पहले क्या बोला है कि this reaction takes place by both S N one and S N two, दोनों से हो रहा है वो S N one S N two है ना। Sixty percent of a one bromo ethyl benzene, यानी ये वन ब्रोमो प्लस वाला है ना, रिएक्ट बाय एस एन वन, तो सिक्सटी परसेंट वो एस एन वन से गया, तो इसका मतलब ये हो गया कि थर्टी परसेंट उसने क्या बनाया, प्लस बनाया, और थर्टी परसेंट क्या बनाया, माइनस, ये बनाया ना। And forty percent of plus one bromo react with S N two, तो ये जो फोर्टी परसेंट गया ये क्या गया हमारा इन्वर्जन। इन्वर्जन का मतलब ये नहीं कि डी टू डी जाएगा, एल टू डी जाएगा, है ना, क्योंकि ये तो आइसोमर ही नहीं है ना, डी एल हम नहीं बोल सकते, हम सब बोल सकते हैं कि इन्वर्जन हुआ, यानी वेज का अगर वो वेज में लगा है लिविंग ग्रुप तो न्यूक्लियोफाइल डैश में। जैसे मैं पूछूं कि इसका एस एन टू प्रोडक्ट क्या है, तो इसका एस एन टू प्रोडक्ट ये है, लेकिन वो प्लस का प्लस है, ठीक है। तो एस एन टू से कितना गया फोर्टी, तो फोर्टी और थर्टी यानी ये कितना बना सेवेंटी परसेंट बना, और ये बना थर्टी परसेंट। सब कंफ्यूजन कब स्टार्ट होगा, जब तुम ऐसे सोचोगे कि डेक्स्ट्रो कन्वर्ट इनटू लीवो, तो डी और एल आइसोमर होते हैं तब आप बोल सकते हो, तो ये आइसोमर नहीं है ना, हम सब बोलते हैं इन्वर्जन, यानी इन्वर्जन अलग चीज है, डी एल अलग चीज है। तो इसका मतलब ये हो गया ये प्लस से प्लस सेवेंटी बना। The product mixture obtain of the reaction, कौन सा डोमिनेटिंग होगा, डेक्स्ट्रोरोटरी, क्योंकि 70% हमारा प्लस यानी ये डी बन रहा है और 30% हमारा ये एल बन रहा है। It is a dextrorotary. ये बात समझ में आ गई। अच्छा, इनके आर एस कॉन्फ़िगरेशन भी निकाल लेते हैं। यहाँ एक वैलेंसी वेज में है तो एक क्या होगा, डैश, तो 1 2 3 एंटी क्लॉकवाइज एस, तो ये एक पेयर चेंज हुआ, मतलब ये आर होगा। तो अगर हम पूछे कि एस और आर का रेशियो तो कितना होगा बताओ, थ्री रेशियो सेवन होगा ये, ठीक है। अच्छा, ये लीवो डोमिनेटिंग नहीं है, ऑप्टिकली इनएक्टिव नहीं है, एक्टिव मिक्सचर है ना। Optically activity can not be explain, ये गलत है, वी कैन एक्सप्लेन। हाँ, तो क्या ये आर और एस का रेशियो भी पूछा है ना, तो एस और आर का थ्री सेवन है, तो आर बाई एस का कितना होगा, सेवन बाई थ्री। तो क्वेश्चन में समझे आप मेन कॉन्सेप्ट क्या था कि अगर आपने प्लस का माइनस बना दिया तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़े, चलो। तो ये हो गया हमारा जंबो का एक और टेस्ट। तो ये टेस्ट आपको शेयर जरूर करना है, दोस्तों को, दूसरों दोस्तों के बारे में जरूर बताना, आपस में डिस्कस करना है। और आपका कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं उसको आंसर जरूर करूंगा। मिलते हैं फिर, जय हिंद, जय भारत।